हेलो दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं Nifty फिफ्टी या फिर Banknifty में, या फिर आप ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हैं, तो परफेक्ट लेवल कैसे निकाला जाता है, किस टाइम फ्रेम में निकाला जाता है, किस टाइम फ्रेम में ट्रेड किया जाता है, वो आज मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अगर आप मोबाइल पे चार्ट देख रहे हैं तो मोबाइल पे चार्ट कैसे देखा जाता है, इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। आप उस वीडियो को जाके पहले देखिए, सीखिए, उसके बाद यहाँ पे आप मोबाइल पे ईजिली वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल करते हैं तो इस तरह का जो है मैंने क्रिएट किया है शॉर्टकट, जो कि बार-बार नीचे आपको खोजने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे शॉर्टकट आप कैसे ला सकते हैं उसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाए हैं, आप उन सब जाके वीडियो को देखिए, जो कि लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उसमें आपको पता चल जाएगा। तो ईजिली आपको यहाँ पे जैसे आएंगे हॉरिजॉन्टल लाइन मिल जाएगा आपको सामने, तो आपको बार-बार खोजने की ज़रूरत नहीं होगा। तो अभी हम देखिए, सबसे पहले जब भी हम लेबल को ड्रॉ करते हैं तो सबसे पहला काम करेंगे कि आप सबसे पहले जो है डे के टाइम फ्रेम में आप देखेंगे, वन डे के टाइम फ्रेम में देखेंगे। ये भी देखना काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप देखिए अभी ये वन डे के टाइम फ्रेम में है। अब वन डे के टाइम फ्रेम का क्या मतलब हुआ, जो आप एक कैंडल देख रहे हैं, एक कैंडल वो एक दिन में पूरा बना हुआ है। ये कोई पाँच मिनट छः मिनट में या फिर दस मिनट में नहीं बना हुआ, पूरे एक दिन का कैंडल है। अगर यहाँ पे इस तरह से प्रेस करेंगे स्क्रीन पे तो आप इसको यहाँ पे देखिए, ये जो कैंडल है वो 25 जनवरी 2023 का है, ये पूरा कैंडल। तो दिन भर जो है, यानी कि दिन भर नहीं, जितने घंटे मार्केट ओपन होता है उतने घंटे में ये वाला कैंडल बना है, ये कैंडल बना है, यानी कि ये जितने भी कैंडल है वो सारे कैंडल एक एक दिन का है। तो इसमें आप क्या देखेंगे, इसमें आप लेवल कैसे निकालेंगे, तो अभी आप देखेंगे ओवरऑल मार्केट यहाँ से ऐसे करके नीचे आया, उसके बाद मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा है। तो इसको आप ओवरऑल बुलिश मान के चल सकते हैं कि अभी आपका जो ट्रेंड है वो क्या है, बुलिश है। तो लेवल निकालने के लिए आप यहाँ पे देखेंगे कि लेवल आपको ज़्यादा पीछे नहीं जाना, ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ से हम एक लाइन खींच सकते हैं। क्यों खींच सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे लाइन खींचने के लिए या तो आप हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर इस रेक्टेंगल को भी ले सकते हैं। और यहाँ से आप क्या करेंगे, इसको यहाँ से पकड़ के आप इस तरह से खींच सकते हैं। तो ये आपका जो है एक इम्पॉर्टेंट लेवल निकल के आ गया। कौन से टाइम फ्रेम में, डेली टाइम फ्रेम में। आपको ट्रेड कितने टाइम फ्रेम में करना है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक हमारा लेवल निकल गया, बाकी ये सारा भी पकड़ा गया, तो ये इतना काफ़ी है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से आप एक लाइन खींच सकते हैं इस जगह पे। तो यहाँ पे चलिए हम यहाँ पे एक लाइन ले लेते हैं, ज़्यादा यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन को, तो यहाँ पे आप जो है मैं रेक्टेंगल को इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप चाहें तो जिस तरीके से करना चाहें वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जोन बनाने के लिए और ये रेक्टेंगल का ही इस्तेमाल करना ज़्यादा बेहतर होता है, जो कि परफेक्ट इस तरह से बन जाता है। तो ये हमारा बन गया।
अब इस लाइन से हमें क्या समझ आ रहा है कि अगर मार्केट यहाँ पे भी जाएगा तो यहाँ से रेजिस्टेंस लेगा अठारह हज़ार चार सौ। तो ये हमारा एक लेवल बन गया। अब इतना काम करने के बाद आपको सबसे पहले चार्ट पे बहुत ज़्यादा इस तरह से ड्राइंग करने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा ड्रॉ करेंगे तो खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा लाइन क्या काम करेगा और किस चीज़ का है, आप खुद ही भूल जाएंगे। इसीलिए आपको चार्ट पे मिनिमम से मिनिमम जितना कम होगा आप उतना ड्रॉ करिए, ताकि आपको ट्रेड लेने में ईजिली हो, आसानी हो और आसानी से आप ट्रेड ले पाओ। दोस्तों ये मैं लेवल निकाल रहा हूँ Nifty फिफ्टी में, लेकिन कोई अगर Banknifty में कर रहा होगा तो वो यहाँ पे Banknifty को चूज़ करके इस तरह से स्क्रॉल करेगा तो Banknifty सेलेक्ट करके और वहाँ पे वो वन वीक के टाइम फ्रेम में भी लेवल को निकाल लेगा, क्योंकि Banknifty में मूवमेंट ज़्यादा होता है और Nifty फिफ्टी में मूवमेंट कम होता है। Banknifty में एक दिन में सात सौ आठ सौ का भी मूवमेंट हो जाता है। तो ये इतना काम हो गया Nifty फिफ्टी का वन डे टाइम फ्रेम में। अब हम सीधा क्या करेंगे, यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम में चले आएंगे, यानी कि एक घंटे के टाइम फ्रेम में। अब एक घंटे के टाइम फ्रेम में हमें क्या दिख रहा है, ज़्यादा हमें पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। वन डे का हमने यहाँ पे कर लिया एक जोन और दो जोन, मार्केट इसी के अंदर है तो हम इसी के अंदर जो है ढूंढते हैं कि कहीं पे बार-बार मार्केट टकरा रहा है क्या या फिर क्या हो रहा है, वो हम ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि एक लेवल यहाँ पे हमें मिल रहा है, जो कि यहाँ से मैं इसको ले लेता हूँ। एक मिनट, यहाँ मैं यहाँ पे रेक्टेंगल ही यूज़ करूँगा, उसका कलर मैं चेंज कर दूँगा ताकि हमें पता चले कौन से लेवल हमें यहाँ पे है। तो यहाँ पे चलिए मैं इसको इस लाइन को इतना लंबा कर देता हूँ और एक बार मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे इसका कलर मैं क्या करूँगा, इसको रेड कर दूँगा, ताकि ये हमें पता चला कि ये हमें जो है एक घंटे के टाइम फ्रेम में हमने ये लेवल निकाला है। सपोर्ट की बात करें तो यहाँ तक वीक आया है, उसके बाद इधर हमें कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है, तो ये भी हमारा एक सपोर्ट का ही काम करेगा। लेकिन अगर हम चाहें तो यहाँ पे एक लाइन हम खींच सकते हैं इस जगह पे कुछ इस तरह से, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो मार्केट जो है काफ़ी बार यहाँ पे आया है, टकराया है, प्रीवियस डे का क्लोजिंग भी है। तो इस तरह से ये हमारा हो गया। तो ये हमारा हो गया। तो अभी आप देखेंगे टोटल चार लाइन हो गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे ज़्यादा कोई भी जो है चार्ट भरा नहीं है, तो ज़्यादा यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अब हम क्या करेंगे, एक घंटे को बदल के कर देंगे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में। अब हमें पता है कि कौन सा लाइन किस टाइम फ्रेम में हमने बनाया है। तो ऊपर जो हमने बनाया है वन डे टाइम फ्रेम में है, ये हमने एक घंटे के टाइम फ्रेम में बनाया है, और नीचे वाला भी हमने डेली टाइम फ्रेम में बनाया है, ये एक घंटे का टाइम फ्रेम में है। तो अभी हम आ चुके हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में। अब पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं कि क्या हो रहा है। अब देखिए पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में जो बनाए हैं वो यहाँ पे क्या शो कर रहा है, यहाँ पे एक घंटे के टाइम फ्रेम में भी यही वाला लेवल एज ए रेजिस्टेंस काम कर रहा है।
और नीचे आप यहाँ पे देखेंगे तो एक बार यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, यहाँ पे भी आया, यानी कि ये भी यहाँ पे काम कर रहा है। तो अगर 15 मिनट के अंदर कुछ और खोजना हो तो यहाँ पे मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि 15 मिनट में और यहाँ पे कुछ यहाँ पे लाइन ड्रॉ करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि चार्ट पे मुझे कहीं पे भी मिनिमम 3 बार जो है टकराव देखने को नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे मैं कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं ज़्यादा लाइन ड्रॉ करूँगा, वैसे लाइन ड्रॉ करने के लिए आप एक यहाँ से भी ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ से भी ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन वो क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा जो है चार्ट भर जाएगा और बाद में आप ट्रेड करेंगे तो खुद कंफ्यूज हो हो के रहेंगे। तो अभी मैं आपको एक लास्टली 5 मिनट के टाइम फ्रेम में स्विच करता हूँ और यहाँ पे मैं आपको देखता हूँ। और जब भी आप मोबाइल पे चार्ट देखें तो कोशिश करिए कि इस तरह से आप एक बार छोटा करके देखें ताकि आपको सारे लेवल्स दिख जाएं। ऐसा नहीं कि आप बहुत जूम करके रखें जो कि आपको एक ही लेवल नज़र आए। तो अभी मैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम में हूँ और 5 मिनट के टाइम फ्रेम में मैं यहाँ पे लेवल ड्रॉ करूँगा। क्यों करूँगा सर? यहाँ पे अब देखिए 5 मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ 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 कितनी बार जो है मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया है। तो मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन को इस्तेमाल करता हूँ ताकि ये पता चले। तो इस तरह से मैं यहाँ पे एक लाइन ले लेता हूँ ताकि ये मेरा स्ट्रॉन्ग रहे और इसको मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ। ये रहा। आप देखिए अपने हिसाब से कलर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उसमें कोई भी ये नहीं है। तो यहाँ पे मेरा एक लाइन हो गया और मार्केट यहाँ पे आया है, यहाँ पे क्लोजिंग दिया है, बहुत अच्छी लाइन होगी। तो अब हम क्या करेंगे, अब एक हमारा साइकोलॉजिकल नंबर भी होता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए 18,300 का साइकोलॉजिकल नंबर है और इधर हमारा 18,000 का साइकोलॉजिकल नंबर है, 18,100 का साइकोलॉजिकल नंबर है। तो फिलहाल इतना काफ़ी है। अब इतना काफ़ी क्यों है? अब देखिए मैंने सारे लेवल्स को ड्रॉ कर दिए हैं, बहुत आसान है ये करना। और जब लेवल्स ड्रॉ हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट इसके ऊपर चले चला जाए तो हम फट से यहाँ पे बाय कर लें। तो अगर आप तुरंत बाय करेंगे तो क्या होगा, आप ट्रैप हो जाएंगे। तो इसके लिए मैंने आपको क्या बताया था, option chain. Option chain पे आपको ईजिली कंफर्मेशन मिल जाएगा। वेट करिए मार्केट को, मार्केट में थोड़ा सा टाइम दीजिए तो आपको वहाँ पर ट्रेड मिल जाएगा। अभी आप ये देखिए, ये हमने ट्रेड यहाँ पे एक घंटे के अंदर और पंद्रह मिनट के अंदर ये वाला हमने जोन बनाया था, वहाँ पे देखिए मार्केट कितना रेजिस्टेंस लिया है। तो मार्केट अगर इस सारे रेजिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेक कर देता है, थोड़ा सा टाइम बिताता है, तो मार्केट 18,400 तक भी जाएगा। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे जाता है, यहाँ से नीचे आ जाता है और 18,300 के लेवल को ब्रेक करता है तो मार्केट यहाँ तक गिरेगा, यहाँ तक गिरेगा। 18,250 में हम जाके मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेशन करेगा। अगर वहाँ पे और कॉल ओ आई कॉल राइटर बढ़ गए तो मार्केट 200 के लेवल पे भी गिर सकता है यहाँ कहीं पे, जो कि आप 200 का लेवल देखेंगे तो आपको यहाँ कहीं पे दिख रहा है इस जगह पे। तो फिलहाल मार्केट में जो ट्रेंड है वो बुलिश है।
अगर मार्केट यहाँ पे नीचे आता है तो हम यहाँ पे नीचे का लाइन और ड्रॉ कर सकते हैं। फिलहाल इस जगह पे है तो हम यहाँ पे जितना कम लाइन ड्रॉ करेंगे उतना हमारे लिए अच्छा है, चार्ट क्लियर रहेगा, विजिबल रहेगा। तो कितना अच्छा ये परफेक्ट लाइन मैंने आपको बता के बता के दिखा दिया। तो इस तरह से आप लेवल निकाल सकते हैं जो काफ़ी आसान है। बाकी option chain देखने के लिए आप क्या करेंगे, सेंसी बोल के वेबसाइट पे जाएंगे।